Cheap and best solar charge controller कौन सी है, ये हम आपको इस video में बताएंगे और आपको अपने solar और बैटरी पर कौन सा solar charge controller लगाना चाहिए इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे। और साथ में ये भी बताएंगे कि अगर आपने ऑलरेडी solar charge controller लगा करके रखा हुआ है तो आपका solar charge controller बहुत ज़्यादा हीट क्यों हो रहा है। देखिए, solar charge controller से रिलेटेड जब हमने पहला वीडियो बनाया हुआ था तो उस पर बहुत सारे कमेंट आए हुए थे कि सर हमारा solar charge controller काफ़ी ज़्यादा हीट हो रहा है। तो इस सवाल का भी जवाब हम आपको इस video में देने वाले हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा शानदार है, इस वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और इस वीडियो को सभी लोग के पास शेयर कीजिएगा ताकि सबके पास ये इन्फॉर्मेशन पहुंच सके। देखिए, solar और बैटरी के बीच अगर आप solar charge controller का इस्तेमाल नहीं करते हो तो आपका बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा, यानी कि आपका बैटरी और solar दोनों खराब हो सकती हैं। लेकिन दोस्तों, अगर आप मात्र 500-700 के रेंज में अगर आप कोई solar panel, solar charge controller purchase करते हो तो ना ही आपकी बैटरी को सेफ रखेगा बल्कि आपके solar panel को भी सेफ रखेगा। अलग अलग solar charge controller लगाने का अलग अलग बेनिफिट भी मिलता है। तो हम आपको तीन ऐसा solar charge controller बताएंगे जो कि एक बढ़िया कंपनी के साथ साथ एक परफेक्ट solar charge controller भी है। तो आइए एक एक करके हम आपको तीनों के बारे में बताते हैं। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक चीज मैं आपको और करना चाहूंगा, बहुत जल्द हम एक गिव अवे भी लेकर के आ रहे हैं जिसमें दोस्तों हम आपको solar charge controller gift करेंगे। जो भी एक लकी विजेता होगा उसका, उसको मिलेगा मेरे तरफ से एक 20 एम्पियर का solar charge controller. तो उसके लिए जो कंडीशन है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को शेयर करना होगा और वीडियो को लाइक भी करना होगा। बाकी तीन लकी विजेता को हम अपने तरफ से solar charge controller gift करने वाले हैं। तो आइए अब वापस टॉपिक पे चलते हैं और आपको बताते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एक्साइड का pwm technology वाला बेहतरीन सा solar charge controller के बारे में। देखिए, ये एक्साइड का solar charge controller है तो कंपनी बहुत ही बेहतरीन है। ऑलरेडी दोस्तों ये बहुत पुरानी solar charge controller है और बहुत से लोग इस, इस solar charge controller को इस्तेमाल कर रहे हैं और इसकी जो परफॉर्मेंस है, परफॉर्मेंस के परफॉर्मेंस तो बेहतरीन है ही, साथ ही में दोस्तों इसमें एक बहुत ही शानदार फीचर्स भी देखने को मिलता है जो कि स्ट्रीट लाइट का काम करता है। जैसे कि जितना देर हमारा solar panel हमारी बैटरी को चार्ज करते रहेगा उतना देर हम इस पर लोड नहीं चला पाएंगे और जैसे ही रात होता है, जैसे ही solar panel को धूप मिलना बंद करता है तो ये लाइट को ऑन कर देता है, यानी कि स्ट्रीट लाइट जैसे काम करता है सेम टू सेम वैसे ही काम करता है। बस उस, उसके लिए हमें इस, इसके अंदर एक बटन देखने को मिल जाता है जिसको एक्टिवेट करना होता है। इसके अलावा दोस्तों हम इसमें एक मोबाइल फ़ोन को भी चार्ज कर सकते हैं अपने यूएसबी केबल द्वारा। तो ये solar charge controller ना ही आपकी बैटरी को ओवर चार्ज होने से प्रोटेक्ट करेगा बल्कि ये आपको स्ट्रीट लाइट का भी फीचर्स देता है और आपको मोबाइल फ़ोन चार्ज करने का भी ऑप्शन देता है। तो तीन तरह के इसके फायदे हैं। कीमत की बात करें तो अगर आप 20 एम्पियर का solar charge controller, controller लेते हो तो 759 के आसपास में इसकी प्राइस है। लेकिन अगर आप 10 एम्पियर का लेते हो तो 355 का 10 एम्पियर का आपको आसानी से मिल जाएगा। साथ में दोस्तों मैं आपको बताते चलें कि आपका Solar Charge Controller बहुत ज़्यादा हीट क्यों होता है। अगर आपके solar panel की क्षमता है कि आपका solar panel 8 ampere 9 ampere output supply करेगा और आपने 10 एम्पियर का Solar Charge Controller लिया हुआ है तो उस समय आपका Solar Charge Controller हीट जरूर होगा, क्योंकि दोस्तों जितना उसकी मैक्सिमम क्षमता है, जैसे मैक्सिमम क्षमता 10 एम्पियर है और आपका solar panel 8 एम्पियर 9 एम्पियर और 10 एम्पियर भी करंट को ये बाईपास कर रहा है, मतलब कि 10 एम्पियर फुल इसको मिल रहा है, तो उस समय बहुत ज़्यादा हीट होगा। तो इसके लिए दोस्तों आप कभी भी आपको 9 एम्पियर 10 एम्पियर की जरूरत है तो आपको 20 एम्पियर का Solar Charge Controller परचेस करना चाहिए, क्योंकि लोड अंदर में रहेगा, क्षमता 20 एम्पियर की है और लोड 10 एम्पियर ही रहेगा, तो आपका solar charge controller normal work करेगा, किसी भी तरह का कोई प्रॉब्लम क्रिएट उसमें नहीं होगा और ना ही वो हीट होगा। तो एक नंबर पे हमने रखा हुआ है exide का pwm technology वाला Solar Charge Controller. दूसरे नंबर पे आता है ये लुमिनस की तरफ से आने वाला एक बेहतरीन सा solar charge controller pwm technology में ही है। देखिए इस Solar Charge Controller को हमने बहुत दिन पहले ही परचेस किया हुआ था मात्र वीडियो बनाने के लिए, और इसका हमने इस्तेमाल अपने solar panel के साथ बहुत दिन तक किया भी, ताकि दोस्तों हमें पता चल सके कि इसकी परफॉर्मेंस कैसी है और ये बैटरी को ओवर चार्ज होने से प्रोटेक्ट करता है कि नहीं करता है। इसके ऊपर आप, अगर आप डिटेल में वीडियो चाहते हो तो आपको विजिट करना होगा हमारे यूट्यूब चैनल पर, या फिर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया उस पर क्लिक करके देखना होगा। देखिए ये भी बहुत ही बेहतरीन है, लुमिनस कंपनी के बारे में भी आप जानते होंगे कितनी बेहतरीन कंपनी है और Solar Charge Controller भी बहुत ज़्यादा बेहतरीन है। कीमत की अगर हम बात करें तो 750 के अराउंड में इसकी भी प्राइस है अगर आप 20 एम्पियर का लेते हो तो। अगर आप 10 एम्पियर का लेते हो तो 350 के अराउंड में आपको ये आसानी से अमेजॉन, फ्लिपकार्ट कहीं पर भी मिल जाएगा। तो दूसरे नंबर पे हमने लुमिनस Solar Charge Controller के जगह दिया हुआ है, क्योंकि ये भी Solar Charge Controller बहुत ही बढ़िया वर्क करता है। इसके अंदर भी दोस्तों हम तीन तरह के लोड को आसानी से चला सकते हैं, जैसे कि फैन चला सकते हैं, दो एलईडी बल्ब जला सकते हैं और एक मोबाइल फोन चार्ज आसानी से जो है हम कर सकते हैं। तो तीनों फीचर्स जो है दोस्तों इसमें आसानी से मिल जाते हैं। अब अगला है दोस्तों एमएससी स्मार्ट की तरफ से आने वाला pwm technology वाला सबसे बेहतरीन Solar Charge Controller. देखिए दोस्तों ये Solar Charge Controller है मेरा फेवरेट। इसको हम दोस्तों जब से हम solar panel परचेस किए हुए हैं तब से दोस्तों इस Solar Charge Controller का इस्तेमाल कर रहे हैं और अभी भी दोस्तों ये Solar Charge Controller बहुत ही परफेक्टली वर्क करता है। यही नहीं दोस्तों इस Solar Charge Controller के अंदर एक्स्ट्रा बहुत सारे फीचर्स दिए गए होते हैं, जैसे कि बैटरी की लिमिट सेट करना कि बैटरी को हमें मैक्सिमम कितना चार्ज करना है, मिनिमम कितना डिस्चार्ज हमारा बैटरी होनी चाहिए और बैटरी हम कौन सा यूज कर रहे हैं, lithium battery, lead acid battery, दोनों को हम इसमें सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों स्ट्रीट लाइट का भी फीचर्स मिलता है। इन सब के अलावा भी और भी बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं। सारे फीचर्स को अगर हम बताना लगेंगे इस video में तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबा हो जाएगा। यहाँ पर दो मोबाइल फ़ोन चार्ज करने के लिए ऑप्शन मिल जाते हैं। तो ये मेरा favourite solar charge controller MSC smart की तरफ से आने वाला। हालांकि दोस्तों इस Solar Charge Controller को हमने बहुत पहले परचेस किया हुआ था 500 के अराउंड में। अभी इसकी प्राइस जो है वो 900 के अराउंड में चली गई है। सेम इसी तरह का दिखने वाला बहुत सारे solar charge controller है जो कि कंपनी अलग अलग रहती हैं। लेकिन दोस्तों मैं आपको दूसरी कंपनी के बारे में रिकमेंड नहीं करूंगा। देखिए कोई भी कंपनी खराब नहीं होती है, लेकिन मेरा फेवरेट है एम एस सी स्मार्ट। तो एम एस सी स्मार्ट का अगर आप परचेस करते हो तो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन होगा, मतलब कि एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिल जाएंगे और प्राइस जो है 900 के अराउंड में है। तो थोड़ा सा आप 200-300 आप एक्स्ट्रा लगा के आप बहुत सारे फीचर्स का लाभ उठा सकते हो। सारे फीचर्स के बारे में अगर आप जानना चाहते हो तो ऑलरेडी हमने कई सारा वीडियो भी बना करके रखा हुआ है इस solar charge controller के ऊपर, तो उस वीडियो को भी आप जरूर देख लीजिएगा। फिलहाल दोस्तों इस video में इतना ही है। ये तीनों solar charge controller के बारे में हमने आपको बता दिया। और हाँ, बहुत ही जल्दी गिव अवे स्टार्ट होने वाला है, तो गिव अवे में पार्टिसिपेट करने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो उम्मीद है इस video में आपको सब कुछ क्लियर समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपके मन में कोई सवाल है तो कमेंट करके जरूर पूछें। वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब जरूर।